नेता प्रतिपक्ष TEJASWI YADAV ने आज दस सर्कुलर रोड स्थित अपने आवास पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस दौरान नीतीश सरकार को आड़े हाथों लेते हुए उन्होंने कहा कि सीएम अब पूरी तरह से थक चुके हैं, उनसे बिहार नहीं संभल रहा है। देश की सेवा कर लौटे जवानों की हत्या हुई है, लेकिन जांच सही से नहीं हो रही है। उन्होंने सीएम पर अपराधियों से मिले होने का आरोप भी लगाया है। तेजस्वी ने कहा कि सीएम के साथ दो उप मुख्यमंत्री बिहार में है, लेकिन पीड़ित परिवार से मिलने अभी तक कोई नहीं गया। ऐसे में विपक्ष पीड़ित की आवाज उठाता है तो सरकार उसे पब्लिसिटी करार देती है।
नीतीश कुमार जी, उनकी पुलिस टीम, कल तो हम खुद मधुबनी हम गए, परिवार के लोगों से हमने मुलाकात की। आश्चर्य की बात है कि एक पुलिस अधिकारी तक, चाहे एस पी हो, डी एस पी हो या आई जी हो, वो अब तक परिवार के लोगों से मुलाकात नहीं।
PATNA स्थित एक निजी होटल में बिहार स्मार्ट सिटी परियोजनाओं को लेकर एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद और PATNA की मेयर सीता साहू ने शिरकत की। इस दौरान स्मार्ट सिटी परियोजनाओं को लेकर विस्तृत रूप से चर्चा की गई। वहीं डिप्टी सीएम ने कहा कि बिहार में स्मार्ट सिटी परियोजना कार्यों में तेजी लाने की आवश्यकता है। इस परियोजना में काफी बदलाव भी किए गए हैं। साथ ही उन्होंने तय समय के अंदर परियोजनाओं को पूरा करने का आश्वासन भी दिया।
और बिहार में स्मार्ट सिटी का काम बड़ा विलंब से शुरू हुआ, कई उसमें हमें परिवर्तन लाने पड़े हैं, लेकिन हम हमारा प्रयास है कि समय सीमा के अंदर राशि बेहतर ढंग से खर्च होके भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री ने जो स्मार्ट सिटी के संबंध में कल्पना की है उसको दिखाने का हम प्रयास करेंगे।